आज मैंने मडवा सुका रखा यह मेरे पाद 2-3 किलो मडवा इसको मैंने इसका छिलका निकालना है तो छिलका कैसे निकालके आपको दिखाती हूँ सबसे पहले मैंने इसको सुका लिया है दो दिन से अगर आपके पास भी मढवा है तो इसी तरीके से इसका छीलका निकालना और इसको फूटना, चक्की वाले ऐसी नीपीशते इसका छीलका निकालने का फ्रेयास करती हूँ, अगर छीलका निकल गया तो हमसा की लाईने, इतना यह भी पड़ा है, कि एसकर मैंने फोल्ड कर गिया है देखिए बंद हो गया अब ले रखाया है मैंने यह कूटने वाला कपड़े कूटने वाला हलके हाथ से हम इसको करना है हमने 20 मिनट मिनट में हमारा झिलक्र मिया जाएग अगर एसनुकर सकते हो तो एक जग लेना है वने जग अगाए आपके पास अगर लकडी होगी तो कर सकते हो देखिए इसा चाहिए अब लेखै मैं तो आपको कॉम सी ट्रिप्स अच्छी लगी मुझे तो यह वाली अच्छी लगी गिर भी नहीं रहा है इसमें और बिल्कुल इमान दस्ता काम कर रहा है इसमें टैम लगता है थोड़ा जब तक आप इसका छिलका नहीं निकालोगे तो चक्की वाले भी पीसते हैं छिलका बनाना है ऐसे करके शिलका निकालके काला दाना जो होता है न दोस्तों आज मेरा कुछ काम पढ़िए था इसलिए मैं बजार चले गई थी जए रेस्वी बनाने में टैम नहीं मिला इसलिए आज मैंने सुछा चोटी सी वीडियो आपको दिखा दू फ्लीज वीडियो को दे पर आपके सामने हाजिर मैंने जरूर होना है कि मुझे तुमारी याद आजती है जो पिज्जा मैंने डारा था ब्रेट का उसमें आप लोगों ने बहुत सारा प्यार और बहुत सारा आशिवार और इतने लोग मुझसे आज जुड़े हैं सबने मुझे अच्छे कमेंट कर जल्दी से दो लाग फॉलोवर कमपलीट कर दो मेरे प्ली जाज जोड़े निवेधन है बहुत कुछी होती है आप लोग मुझे इसना आज पहुचाते हो फूट लिया है मैंने होगे मुझे 15 मिनिट देखते हैं इसका छीवता निकला वाओ उड़ भी रहा है देखिए हव सौग हो रही थी इसका चुछा के असान तजिये से निकल जाता है तो आप लोगी छिलका निकालना इसका मदवे का इसको साफ कर लेता है फिसा के लाते है चट्वी में जए चैसे निकल गया है इसका यह एक और दाना वहारा बढ़िया हो गया है तो फूर भी ग्या है कि द